Middle education के एक धमाकेदार वीडियो में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, ऑलरेडी मैं यूट्यूब में लाइव आकर के और दो से तीन टेस्ट ले चुका हूँ। वैसे 20-20 नंबर के मैंने दो टेस्ट कंप्लीट कर दिया, मतलब 40 नंबर का आपका वस्तुनिष्ठ प्रश्न मैंने कंप्लीट कर दिया है। इतना ही नहीं, टोटल यदि मैं टेस्ट की बात करूँ तो 10 से 11 टेस्ट, सॉरी 11 टेस्ट हो चुके हैं। 11 टेस्ट आपसे वेबसाइट में लिया गया है, मतलब एक टेस्ट में 10 क्वेश्चन तो आपके हो चुके हैं 110 प्रश्न। 110 प्रश्न वेबसाइट में, 40 प्रश्न यूट्यूब में, टोटल यदि मैं जोड़ूं तो 150 प्रश्न तुम सॉल्व कर चुके हो, जो कि वस्तुनिष्ठ है। और इतना ही नहीं, अभी 20 प्रश्न फिर हम यहाँ पर आपके सामने लेकर के आ चुके हैं, तो 20 आप इसे भी काउंट करिए, तो इसे यदि जोड़ेंगे तो 170 हो जाएगा। और टेंशन मत लो, अभी 30 से 40 नंबर का टेस्ट एक अगेन वेबसाइट पे होगा। टोटल हम 200 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेंगे अपने इन दिनों में, ताकि हमारा कोई भी क्वेश्चन ना छूटे। मैं उम्मीद करता हूं आपको Middle Education का स्ट्रेटजी समझ में आया होगा। एंड टॉपर सीरीज 2024 यही है, इसी का उद्देश्य है आपको वार्षिक परीक्षा में टॉप कराना। तो चलिए हम टेस्ट को लॉगिन करते हैं। इस टेस्ट में हम शब्द शक्ति से संबंधित क्वेश्चंस को देखेंगे और देखेंगे किस प्रकार से क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में देखने को मिलेगा। अगर आप टेस्ट अटेम्प्ट करना चाहते हो तो सिंपल सा आप भी टेस्ट को दे सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। जैसे सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना रियल नेम इंटर करना है। जैसे सपोज कीजिए कि मैं हूँ Middle Education, तो यहाँ पर मैं अपना नाम लिखूंगा middle education, middle education, got it. And submit पर बटन पे टिक करूंगा तो हमारा टेस्ट ओपन हो जाएगा। ये रहा, यहाँ से हमारा क्वेश्चन स्टार्ट होता है। पहला नंबर कहता है कि राम की षष्ठी विभक्ति का रूप क्या होगा, हमें पहचानना है। तो राम को हो जाएगा रामस्य, अर्थात आपको ऑप्शन नंबर डी पे टिक करना है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। एंड एमपी बोर्ड इस क्वेश्चन को 2020 में, 2022 में, 2023 में तीन बार रिपीट कर चुका है, सेम टू सेम यही क्वेश्चंस। ये तो मैं वार्षिक परीक्षा की बात कर रहा हूँ, इसके अलावा त्रैमासिक और अर्धवार्षिक में भी पूछा है, इसीलिए इस क्वेश्चंस को अच्छे से प्रिपेयर करनी है। चलिए स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा सेकंड नंबर कह रहा है कि कवि शब्द का द्वितीय विभक्ति रूप क्या होगा। कवि, कविम हो जाएगा, कभी हो जाएगा, कबीन हो जाएगा, कवि हो जाएगा। तो इसका सही आंसर आपको देखना है कभी, अर्थात आपका ऑप्शन नंबर सेकंड सही उत्तर होगा, इसलिए आपको सेकंड पे टिक करना है। ठीक इसी प्रकार से आप भी टिक कर सकते हैं लिंक के थ्रू, ठीक है, अगर आपने नहीं दिया तो। आगे देखते हैं तीसरा नंबर कहता है साधो शब्द की शब्द में विभक्ति है। साधो शब्द में कौन सी विभक्ति है, हमें विभक्ति पहचानना है। जो साधो शब्द है वो आपका पंचमी विभक्ति है, अर्थात आपको ऑप्शन नंबर डी पे टिक करना है। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर कर दिया टिक। आगे बढ़ते नेक्स्ट कहता है चौथा नंबर। चौथा नंबर कहता है जो आपका एक शब्द है राज्ञः। राज्ञा शब्द में विभक्ति कौन सी है, तो राज्ञा जो शब्द है वो हो जाएगा आपका षष्ठी विभक्ति, अर्थात आपको ऑप्शन नंबर ए पे टिक करना है। गॉट it. तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, षष्ठी विभक्ति is correct answer, and हमने भी इसे टिक कर दिया कुछ इस प्रकार से। आगे बढ़ते नेक्स्ट कहता है पांचवा नंबर, जो फलानी शब्द है, जो फलानी है तो इसका वचन कौन सा होगा, एक फलानी शब्द इसका वचन कौन सा होगा। एंड एमपी बोर्ड इस क्वेश्चन को कई बार रिपीट किया है, ये हो जाएगा आपका बहुवचन। फलानी शब्द आपका बहुवचन है तो इसके साथ आपको जाना है। आगे बढ़ते नेक्स्ट कहता है प्रश्न क्रमांक छः। अच्छा ये भी तुम मुझे बताना है कि वीडियो एंड होते होते तुम्हारे कितने नंबर आए हैं इन बीस टेस्टों में, ठीक, ये मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके बताना है। हमारा नेक्स्ट छठवां नंबर कहता है कि रामस्य जो है उसके पद का वचन कौन सा है। रामस्य आपका एक वचन है, द्विवचन है, बहुवचन है, फिर अन्य वचन है, तो रामस्य आपका एक वचन हो जाएगा, अर्थात इस पे आपको टिक करना है एंड हमने यहाँ पर टिक कर दिया। आगे बढ़ते नेक्स्ट कहता है सातवां नंबर, राज्ञे इत्यस्मिन् पदे विभक्ति अस्ति। जो राज्ञे है वो कौन सी विभक्ति है, तो राज्ञे आपका चतुर्थी विभक्ति हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर फर्स्ट में आपको टिक करना है। इस प्रकार हमने सात प्रश्न को अटेंड कर लिया। आपके कितने सही हैं, आपसे कौन कौन से बन रहे थे, मुझे बाद में बताना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। एंड पांचवा नंबर में छोड़ा था कि फलानी, तो फलानी आपका एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, तो बहुवचन है, तो यहाँ पर हमने इसे भी टिक कर लिया। आगे बढ़ते हैं, आठवां नंबर कहता है कि बालकम इत्यस्मिन् पदे विभक्ति अस्ति। जो बालकम शब्द है वो कौन सी विभक्ति है, तो बालकम आपके द्वितीय विभक्ति है एंड ये सही उत्तर होगा, तो इसलिए हमको द्वितीय पे टिक करना है। फाइनली हमने इसे भी कर लिया। नवा नंबर कहता है कि लताया इत्यस्मिन् पदे विभक्ति अस्ति। जो लताया शब्द है वो कौन सी विभक्ति है, तो लताया वाला आपको हो जाएगा सप्तमी विभक्ति, ठीक, ये सप्तमी विभक्ति, तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर टिक करना है। एंड ये रहा अंतिम दसवां नंबर, जो कि कहता है रमा इत्यस्मिन् पदे विभक्ति अस्ति। जो रमा है वो कौन सी विभक्ति है, तो रमा आपका प्रथमा विभक्ति हो जाएगा। इस प्रकार से आपको टिक करना था। तो अभी तक दस दस क्वेश्चंस मैंने अटेम्प्ट किया, इसमें आपके कितने सही हैं मैं आपके सामने सही आंसर बता दिया हूँ। चलिए दस क्वेश्चंस और देखते हैं। अभी ये क्वेश्चन जो हमने देखा था वो शब्द शक्ति संबंधित देखा था, अब कुछ हट के और यूनिक देखते हैं ताकि वहाँ से भी जितने क्वेश्चंस तुम्हारे एग्जाम में आ रहे हैं उसको तुम कवर कर पाओ। तो अब आगे के क्वेश्चंस को हम यहाँ धातु रूप से कवर करेंगे। तो चलिए अब हम इसको ओपन करते हैं और धातु रूप से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस हो सकते हैं इसको कवर करते हैं। सिंपल सा वही काम करना है, हमें स्टार्ट पे क्लिक करना है, Middle Education नाम सबमिट करना है एंड हमारा क्विज स्टार्ट हो जाएगा। ये रहा भाई। चलो धातु से संबंधित क्वेश्चन देखेंगे। पहला नंबर हमारा कह रहा है कि अपिवन इत्यस्मिन् पदे वचन मास्ति, मतलब जो अपिवन शब्द है वो कौन सा वचन है, ये चीज़ हमें बताना है। चलिए तो इसके चार ऑप्शन ये रहे आपके सामने, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन या फिर अन्य वचन, ठीक। तो इसका सही आंसर आप हमें कमेंट्स में लिख करके बताइएगा, ये आपके लिए मैं स्किप करता हूँ। आगे देखते हैं नेक्स्ट सेकंड नंबर कहता है, एक सेकंड, हाँ, भवेयु इत्यस्मिन् पदे वचनमास्ति। जो भवेयु शब्द है वो कौन सा वचन है? देखो बहुत प्यारा प्रश्न पूछा है, इसमें कौन सा पूछा है, इसमें आपसे पूछा है कि अपिवन और इसमें पूछा है भवेयु, इसमें कौन सा है, ठीक। तो इसके ऑप्शंस कहता है एक वचन, यहीं पर कहता है द्विवचन, बहुवचन एंड अन्य वचन, तो इसका सही आंसर आपको लगाना है बहुवचन। ये आपका जो है वो बहुवचन है, ठीक है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कह रहा है प्रश्न क्रमांक तीन। प्रश्न क्रमांक तीन कहता है गमिष्यति एक शब्द है जिसमें से कौन सा लकार है। गमिष्यति, गमिष्यति मतलब इसमें आपका लिट लकार हो जाएगा, अर्थात आपको यहाँ पर टिक करना है। चलो एक बार मैं टिक कर देता हूँ, जो जो मैं बता दिया हूँ, बाकी जो तुम्हारे लिए छोड़ा हूँ उसका आंसर तो कमेंट सेक्शन में देना है। ये बहुवचन हो गया, ये आपका लिट लकार। अगर आपको आपने दोनों सही किया तो then आप अच्छे से तैयारी कर लिए हो। आगे देखते हैं, नेक्स्ट कहता है आपका द्रक्षामी इत्यस्मिन् पदे लकारः अस्ति। जो द्रक्षामी है वो कौन सा लकार है, तो वो आपका हो जाएगा लिट लकार, अर्थात आपका ये भी सही उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको टिक करना है एंड मैंने फाइनली कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कहता है, नेक्स्ट कहता है भवेयु इत्यस्मिन् पदे धातु अस्ति। जो भवेयु है वो कौन सी धातु है, तो इसमें हो जाएगा निश्चयम, निश्चय हो जाएगा, ठीक है, निश्चय हो जाएगा। तो इसका सही आंसर आपको निश्चय पे टिक करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं पश्यामी इत्यस्मिन् पदे धातु अस्ति। जो पश्यामी है वो कौन सी धातु है, तो इसमें हो जाएगा पश धातु, ठीक। तो इस प्रकार से आपका ये हो जाएगा पश धातु, ना तो आपका पश होगा ना तो पच होगा, ध्यान देना, तो पश्य होगा, इसमें पच धातु होगा, ठीक, ये सही उत्तर होगा। ध्यान से देख लो, पश्यसि में पच धातु होगा, पच धातु और चा के ऊपर हलंत लगेगा, चा के नीचे, ठीक। इस प्रकार से हमने इसे टिक कर दिया। ये आगे देखते हैं, नेक्स्ट हमारा सातवां नंबर कहता है कि लाभन्ते इत्यस्मिन् पदे धातु अस्ति। लाभन्ते में कौन सा धातु है, लभ है, लव है, लाभ है या लाभान है, तो इसका सही आंसर आपको ऑप्शन नंबर बी में टिक करना है, लभ धातु is correct answer. Got it. इस प्रकार से कंप्लीट होता है। आगे बढ़ते हैं आठवां नंबर। अच्छा सुनिए, अभी तक आपने देखिए दोस्तों को शेयर नहीं किए हैं, गलत बात है। लास्ट मोमेंट है, कल बस का समय है, दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि उनको फायदा मिल जाए, वो भी इस चीज़ का फायदा उठा पाएँ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है ऐचत इत्यस्मिन् पदे धातु अस्ति। ऐचत जो शब्द है इसमें कौन सी धातु है, अस है, याच है, अच है या फिर ची है। तो इसका सही आंसर आपको लगाना है अच, अर्थात option number C is correct answer. आगे देखते हैं प्रश्न क्रमांक नौ कहता है कि पश्यंत इत्यस्मिन् पदे धातु अस्ति। जो पश्यंत शब्द है उसमें कौन सी धातु है, तो ये आपका दृश्य धातु हो जाएगा, अर्थात आपको ऑप्शन नंबर बी पे टिक करना है। गॉट it. इस प्रकार से भी कंप्लीट होता है। और ये रहा आपका अंतिम प्रश्न बीसवां नंबर, जिसे यहाँ पर दसवां नंबर भले ही दिख रहा है लेकिन आपके लिए तो बीसवां है ना। ये कह रहा है कि लभे इत्यस्मिन् पदे पुरुषः अस्ति। जो लभे है वो कौन सा पुरुष है, प्रथम पुरुष, उत्तम पुरुष, सॉरी उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, प्रथम पुरुष या महापुरुष। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए उत्तम पुरुष, ठीक। तो इस प्रकार से हमने पूरा पूरा कंप्लीट कर दिया। अब जो मैं छोड़ा था उसको बता देता हूँ, हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता ना हो और कल ही एग्जाम है तो मैं ज़्यादा आपको टास्क नहीं दूंगा। जो बोला है कि आपको अपिवन, अपिवन आपका बहुवचन हो जाएगा, इस प्रकार से बहुवचन सही उत्तर होगा। तो देखिए आपके सामने 20 क्वेश्चंस को मैं अटेम्प्ट किया हूँ एकदम लाइव आकर के आपके सामने। आपके बीच में से कितने सही हैं कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर बताइएगा। और बेहतरीन तैयारी के लिए तुम Middle Education को फॉलो करो। फेसबुक पेज है एक, फेसबुक पेज पर फॉलो कर लो, क्योंकि फेसबुक पेज पर एक तगड़ा कंटेंट आता है जो कि मॉर्निंग में अपलोड होता है या फिर रात में, ठीक है, कभी भी अपलोड हो सकता है।
और अगर उस वीडियो को तुम देख लिए तो वो तुम्हारा एक लास्ट वीडियो होता है, तबाही मचाता है एग्जाम में, बहुत सारे क्वेश्चंस वहाँ से देखने को मिलता है। इवन तुम इतना ही सारे क्वेश्चंस आ जाएंगे कि तुम खुद बोलोगे क्या ये रियल पेपर है, है ना। तो बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, इसलिए जुड़िएगा जरूर। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके अपने मित्रों के साथ साझा कीजिए। पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करिए, डेफिनेटली आपको टॉपर बना करके ही छोड़ूंगा। मैं करता हूँ वीडियो को एंड, एग्जाम के लिए all the best, bye bye.